नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Sonam आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे इस YouTube channel पर। आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हूँ कि डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा का निदान कैसे किया जाता है और इसका इलाज कैसे होता है, इसके डाइट और घरेलू उपचार के बारे में हम चर्चा करेंगे। डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा के ऊपर मैं पहले वीडियो बना चुकी हूँ, तो सबसे पहले आप वो वीडियो देख लें और इसके बारे में समझ लें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप जल्दी से देख लें। और अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मैं जब भी आप लोगों के साथ कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँ तो आपको तुरंत पता चल जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. Dyshidrotic eczema का निदान कैसे किया जाता है? कुछ मामलों में डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा का पता त्वचा को देखकर ही लग जाता है, लेकिन कुछ अन्य मामलों में डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा का पता लगाने के लिए डॉक्टर कुछ टेस्ट भी कराते हैं। ज़रूरत पड़ने पर त्वचा की बायोप्सी भी होती है, ताकि किसी भी तरह का फंगल इन्फेक्शन का पता लगाया जा सके। अगर डॉक्टर को लगता है कि डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा होने का कारण एलर्जी है, तो एलर्जी स्किन टेस्ट भी कराते हैं। डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा का इलाज कैसे होता है? डर्मेटोलॉजिस्ट यानी कि त्वचा रोग विशेषज्ञ डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा का निम्न तरीकों से इलाज करते हैं, जैसे कि दवाओं से या मेडिकल ट्रीटमेंट से, कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्रीम या ऑइंटमेंट लगाकर डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा का इलाज किया जाता है। ज़रूरत पड़ने पर डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा के इलाज के लिए कॉर्टिकोस्टेरॉइड का इंजेक्शन और पिल्स भी दी जाती हैं। डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा के इलाज के लिए अन्य ट्रीटमेंट का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि यूवी लाइट ट्रीटमेंट, बड़े छालों का फ्लूइड बाहर निकालकर, एंटीहिस्टामिन्स के द्वारा खुजली को ठीक करने वाले ऑइंटमेंट्स लगाकर, इम्यून सप्रेसिंग ऑइंटमेंट लगाकर। इसके अलावा अगर आपको इन्फेक्शन है तो साथ में एंटीबायोटिक्स भी दी जाती है। डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा का असर अगर कम है तो आप क्लैरिटिन या बेनाड्रिल की मदद से इस समस्या को कम कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके घरेलू इलाज की। डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा में खुजली को कम करने के लिए बर्फ़ से सिकाई कर सकते हैं। सिकाई के बाद जो भी आपके डॉक्टर हैं वो ऑइंटमेंट लगाने के लिए कहते हैं। खुजली वाले स्थान पर आप निम्न मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे वैसलीन, ल्यूब्रीडर्म या यूसेरिन ऑइंटमेंट या फिर मिनरल ऑयल। इनको यूज़ करने से आपकी खुजली में आपको आराम मिलेगा। अब बात करते हैं इसके डाइट की। डाइट में बदलाव करके डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा को ठीक किया जा सकता है। आप अपने खाने में विटामिन ए को शामिल करके डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा का इलाज कर सकते हैं। इसके साथ ही उन फूड्स को ना खाएं जिससे आपको एलर्जी होती है, जैसे निकल या कोबाल्ट।
अब बात करते हैं इसके होम रेमेडीज़ के बारे में। डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा होने का एग्जैक्ट कॉज अभी तक किसी को नहीं पता चल पाया है। सबसे मुख्य बात यह है कि आपको अपनी त्वचा की अच्छे तरीके से देखभाल करनी चाहिए, जैसे हाथों में क्लिनजर लगाकर गुनगुने पानी से धो लें और अच्छे से पोंछकर सुखा लें। मॉइस्चराइज़र का नियमित रूप से प्रयोग करें। ग्लव्स पहनें, हाथों और पैरों को ढककर रखें। इसके अलावा जिसको भी ये परेशानी हो रही है वो लोग अपने डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि आपके स्वास्थ्य की स्थिति देखकर ही डॉक्टर आपको इसका उपचार बता सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की जानकारी डिसहाइड्रोटिक एक्जिमा के ऊपर। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, पसंद आई हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.